Hello everyone, Jamia Millia Islamia BTech 2024 की फर्स्ट लिस्ट आ चुकी है। यानी कि जितने भी लोगों ने jamia btech के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था उन लोगों को एडमिशन के लिए फर्स्ट लिस्ट आ चुकी है। आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कितने लोगों को एडमिशन के लिए बुलाया गया है और किस डेट में एडमिशन के लिए जाना है और कितना कट ऑफ गया है अभी फर्स्ट लिस्ट के लिए। इसके बाद और कितनी लिस्ट आती है जामिया में और एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाला है इस बार के लिए, क्योंकि इस बार क्या हुआ है कि तीन नए ब्रांचेज भी इंट्रोड्यूस किए गए हैं jamia btech में। तो सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को भी लाइक कर लें। ओके, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो फर्स्ट लिस्ट आई है उसमें कितने लोगों का नाम है और कितने रैंक तक नाम आया है और उन लोगों को एडमिशन के लिए कब जाना है। ओके, तो सबसे पहले आपको एडमिशन एडमिशन रिजल्ट चेक करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट J M I C O E dot in पर जाना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एडमिशन सेक्शन के जस्ट नीचे यहाँ पे यूनिवर्सिटी एडमिशन रिजल्ट दिख जाएगा। इसको आपको क्या करना है, ओपन करना है। जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेलेक्ट कोर्स टाइप, इसमें आपको बीटेक एंड बीआर्क सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको बीटेक सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कैप्चा आपको इंटर करना होगा। जब आप कैप्चा इंटर कर देंगे उसके बाद आपको यहाँ पे लिस्ट दिख जाएगी और लिस्ट आपको ओपन करना होगा। ये लिस्ट ओपन हो चुकी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी लोगों का रोल नंबर इसमें है उन लोगों को एडमिशन के लिए कब जाना है आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्लियरली लिखा हुआ है कि 10 जुलाई से 12 जुलाई के बीच में, यानी कि टोटल आपको तीन दिन का टाइम दिया गया है। चाहे आप 10 जुलाई को जा सकते हैं या फिर 11 या फिर 12। और आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइमिंग भी लिखा हुआ है 9 A M to 1 P M in the office of dean faculty of engineering and technology. जितने भी लोगों का रोल नंबर आ चुका है उन लोगों को एडमिशन के लिए जाना होगा। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि उनको फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है तो अगर उनको थर्ड चॉइस मिला है या फोर्थ चॉइस मिला है या फिफ्थ चॉइस मिला है तो क्या उनको भी जाना होगा कि नहीं। तो सारे लोगों को जाना होगा। अगर आप नहीं जाते हैं तो आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, दोबारा आपको ऑफर एडमिशन ऑफर नहीं होगा। यानी कि अगर आपको फिफ्थ चॉइस मिली है, फोर्थ चॉइस मिली है, तब भी आपको जा करके एडमिशन लेना होगा। और वहां पे आप क्या कर सकते हैं, आप अपग्रेडेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपका अपग्रेडेशन होता रहेगा ऑटोमेटिक। जब आपका फाइनल अपग्रेडेशन हो जाएगा तो आप फिर फाइनल जा करके आप क्लासेज अटेंड कर सकते हैं। ओके, तो यानी कि जितने भी लोगों का नाम आया, अगर वो जामिया में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सारे लोगों को जाना होगा। अच्छा, जान, अगर आप जाएंगे तो आपको डॉक्यूमेंट्स भी साथ में लेकर के जाने होंगे। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं वो इस पीडीएफ में मेंशन है। इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर जो व्हाट्सएप ग्रुप है व्हाट्सएप ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। उसमें आप देख सकते हैं क्लियरली कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है यहाँ पे मेंशन है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाना होगा। इसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, लाइक एंटी रैगिंग सर्टिफिकेट हो गया या मेडिकल सर्टिफिकेट, बहुत सारे सर्टिफिकेट है, एफिडेविट है, ये सारे सर्टिफिकेट जामिया मिल्लिया इस्लामिया के आसपास ही बन जाएंगे। तो आपको जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं लाइक कैटेगरी सर्टिफिकेट और मार्कशीट्स और ट्रांसफर सर्टिफिकेट, ये सारे जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब आपको साथ में लेकर के जाना है। और बहुत सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब वहीं पे आपका बन सकता है जामिया मिल्लिया इस्लामिया के आसपास। तो अब बात कर लेते हैं कि इस बार कट ऑफ कितना गया है और लास्ट ईयर कट ऑफ कितना गया था, क्या इस बार और कट ऑफ डिक्रीज हो सकता है, यानी कि और लो रैंक पे एडमिशन मिल सकता है कि नहीं। लाइक जैसे क्या हुआ था लास्ट ईयर एक लाख पच्चीस हज़ार रैंक तक सिविल इंजीनियरिंग मिल गया था, तो इस बार कितने रैंक तक मिल सकता है, इन सब के बारे में बात करेंगे। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम बात करें सिविल इंजीनियरिंग में, तो सिविल इंजीनियरिंग में आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में जो कट ऑफ किया है वो उनचास हजार नौ सौ पैंतीस रैंक तक फर्स्ट लिस्ट में गया है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। मुस्लिम कैटेगरी में इकसठ हजार नौ सौ तिरालीस, मुस्लिम ओबीसी एसटी में आप देख सकते हैं छाछठ हजार दो सौ सैंतालीस, मुस्लिम वीमेन में एक लाख तीन हजार चार सौ इक्कीस रैंक तक, जामिया इंटरनल एक लाख चालीस हजार तीन सौ चौसठ रैंक तक, और उसके बाद पीडब्ल्यूडी डिसेबिलिटी बहुत सारे कैटेगरीज है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, ये था सिविल इंजीनियरिंग का कट ऑफ फर्स्ट लिस्ट 2024 का। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें और ये सिविल इंजीनियरिंग का हो गया, सिविल इंजीनियरिंग के बाद और ब्रांचेस का डिस्कस कर लेते हैं। सिविल इंजीनियरिंग के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग। कंप्यूटर इंजीनियरिंग इस बार पहले राउंड में जनरल कैटेगरी में पंद्रह हजार सात सौ छियासठ रैंक तक गया, मुस्लिम कैटेगरी में बाईस हजार एक सौ छब्बीस रैंक तक, मुस्लिम ओबीसी एसटी में आप देख सकते हैं अट्ठाईस हजार सात सौ छियानवे रैंक तक, मुस्लिम वीमेन में बयालीस हजार सात सौ सैंतीस रैंक तक, जामिया इंटरनल में बत्तीस हजार दो सौ अड़तीस रैंक तक कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल चुका है। ओके, तो सिविल इंजीनियरिंग हो गया और कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो गया। उसके बाद इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के कट ऑफ के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग जनरल कैटेगरी में सैंतीस हजार आठ सौ चौरानवे रैंक तक, मुस्लिम कैटेगरी में पैंतालीस हजार सात सौ चार रैंक तक, मुस्लिम ओबीसी एसटी में अड़तालीस हजार चार सौ अट्ठारह रैंक तक, मुस्लिम वीमेन में सत्तर हजार दो सौ सड़सठ रैंक तक, जामिया इंटरनल पचहत्तर हजार पाँच सौ बावन रैंक तक। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो गया, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो गया और सिविल इंजीनियरिंग हो गया। उसके बाद और ब्रांचेस का डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद ये चेक करेंगे कि लास्ट ईयर कितना गया था और इस बार कितना जा सकता है। तो अब आप देख सकते हैं electronics and communication engineering. Electronics and communication engineering general में तीस हजार एक सौ तीस रैंक तक, मुस्लिम कैटेगरी में सैंतीस हजार छब्बीस रैंक तक, मुस्लिम ओबीसी एसटी में बयालीस हजार नौ सौ चौदह रैंक तक, मुस्लिम वीमेन में बावन हजार चौवन हजार दो सौ सतासी रैंक तक, जामिया इंटरनल सत्तावन हजार एक सौ अट्ठावन रैंक तक। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग हो गया, सिविल इंजीनियरिंग हो गया। एक और ब्रांच जो ओल्ड ब्रांच है वो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग, उसका भी देख लेते हैं। उसके बाद सेल्फ फाइनेंस्ड ब्रांच का भी चेक करेंगे कि कितना कट ऑफ गया है। तो ये है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। मैकेनिकल इंजीनियरिंग आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में छियालीस हजार पाँच सौ अठासी रैंक तक, मुस्लिम कैटेगरी में पचपन हजार नौ सौ तीन रैंक तक, मुस्लिम ओबीसी एसटी में साठ हजार आठ सौ सत्ताईस रैंक तक, मुस्लिम वीमेन में बयासी हजार आठ सौ उनहत्तर रैंक तक, जामिया इंटरनल अट्ठानवे हजार नौ सौ सत्तावन रैंक तक। ये हो गया मैकेनिकल इंजीनियरिंग, यानी कि ये सारे जो ओल्ड ब्रांच है उनका डिस्कस हो चुका है। अगर हम बात करें ओल्ड ब्रांच जो है उनकी फीस कितनी है, तो ओल्ड ब्रांच की जो फीस है एक साल की वो सोलह हजार एक सौ पचास रुपए है, यानी कि civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, electronics and communication engineering, computer, ये सारे ब्रांचेज की एक साल की फीस सोलह हजार एक सौ पचास है। लेकिन अभी जो तीन नए ब्रांचेज आए हैं, electrical and computer engineering, electronics VLSI design and technology, computer science and engineering, data science, इन सब फीस एक साल की डेढ़ लाख रुपए, यानी कि एक लाख पचास हजार रुपए फीस है। ओके, तो अब और लिस्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, यानी कि और ब्रांचेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कितना कट ऑफ गया है सेल्फ फाइनेंस्ड का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और BTech in electrical and computer engineering, BTech in electrical and computer engineering, इसका कट ऑफ आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में बयालीस हज़ार दो सौ दस रैंक तक है, मुस्लिम कैटेगरी में बावन हज़ार आठ सौ दो रैंक तक है, मुस्लिम ओबीसी एसटी में अट्ठावन हज़ार इकतीस रैंक तक है, मुस्लिम वीमेन कैटेगरी में एक लाख, एक लाख तीन हज़ार छः सौ छप्पन रैंक तक है और उसके बाद जामिया इंटरनल में आप देख सकते हैं एक लाख दो हज़ार तीन सौ, तीन सौ नौ रैंक तक है। ओके, ये हो गई उस ब्रांच की इलेक्ट्रिकल एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग की जो सेल्फ फाइनेंस ब्रांच इस साल इंट्रोड्यूस हुआ है उसकी। और ब्रांचेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं जो सेल्फ फाइनेंस ब्रांच इंट्रोड्यूस हुए हैं। ये है BTech in electronics VLSI design and technology. यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में छियालीस हज़ार पचासी रैंक तक, मुस्लिम कैटेगरी में उनसठ हज़ार छह सौ इकतालीस रैंक तक, मुस्लिम ओबीसी एसटी में पैंसठ हज़ार एक सौ तिहत्तर रैंक तक, मुस्लिम वीमेन कैटेगरी में एक लाख एक हज़ार पंचानवे रैंक तक और जामिया इंटरनल में एक लाख उनचास हजार पाँच सौ अस्सी रैंक तक। ये branch BTech in electronics VLSI design and technology मिल चुका है। एक और ब्रांच रह गया सेल्फ फाइनेंस का, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं कितना कट ऑफ गया है। और आप देख सकते हैं ये है computer science and engineering data science. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में पच्चीस हजार पाँच सौ अड़तीस रैंक तक गया है, मुस्लिम कैटेगरी में अड़तीस हजार नौ सौ निन्यानवे रैंक तक गया, मुस्लिम ओबीसी एसटी कैटेगरी में बयालीस हजार सात सौ इक्यानवे रैंक तक गया है, मुस्लिम वीमेन कैटेगरी में इकहत्तर हजार सात सौ बावन रैंक तक गया है, जामिया इंटरनल में अठहत्तर हजार तीन सौ छियानवे रैंक तक गया। यानी कि ये था पूरा कट ऑफ सारे ब्रांचेस के बारे में। अब हम डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, एक और बात यहाँ पे ये चीज क्लियर हो गई है कि जितने सेल्फ फाइनेंस्ड ब्रांच आए उनके जो कट ऑफ है वो सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अंदर ही है, यानी कि जो सेल्फ फाइनेंस ब्रांच आए हैं उनको पहले ही लोगों ने चूज किया। ऐसा नहीं है कि ये लास्ट में चूज किया, भले से फीस ज्यादा है, इसकी फीस बहुत ज्यादा है यानी कि डेढ़ लाख है, तब भी लोगों ने क्या किया है कि पहले प्रीफर किया सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के कंपेरिजन में, क्योंकि आप देख सकते हैं कि सिविल इंजीनियरिंग की जो कट ऑफ गई है वो अराउंड फिफ्टी थाउजेंड गई है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जो कट ऑफ गई है वो अराउंड फोर्टी सिक्स थाउजेंड गई है जनरल कैटेगरी में। ओके, तो सेल्फ फाइनेंस ब्रांच पहले ही प्रीफर कर लिए गए हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो लास्ट ईयर है, लास्ट ईयर पहले राउंड में, पहले राउंड में कितने लोगों को एडमिशन मिला था। तो आप देख सकते हैं लास्ट ईयर की अगर हम बात करें 2023 में, तो 2023 में आप देख सकते हैं उनचास हजार सत्तानवे रैंक तक, यानी कि इस साल अगर हम बात करें सिविल सिविल इंजीनियरिंग कैटेगरी में, सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में, तो आप देख सकते हैं उनचास हजार नौ सौ पैंतीस है इस साल। और लास्ट ईयर की अगर हम बात करें तो उनचास हजार सत्तानवे, यानी कि बिल्कुल आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है। उनचास हजार नौ सौ पैंतीस और उनचास हजार यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्तानवे, बिल्कुल सेम है, यानी कि बहुत ज्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है। उसके बाद ये फर्स्ट लिस्ट है, ओके। और बात कर लेते हैं लास्ट ईयर फर्स्ट लिस्ट और ब्रांचेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि लास्ट ईयर कितना गया था।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट ईयर ये कंप्यूटर इंजीनियरिंग है। कंप्यूटर इंजीनियरिंग पंद्रह हजार चार सौ सतासी रैंक तक गया था। इस साल कंप्यूटर इंजीनियरिंग की बात कर लेते हैं कि पंद्रह हजार कितने रैंक तक गया है। लास्ट ईयर पंद्रह हजार चार सौ सतासी रैंक तक कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिला था और इस साल आप देख सकते हैं जो कंप्यूटर इंजीनियरिंग है वो पंद्रह हजार सात सौ छियासठ, यानी कि बिल्कुल सेम रैंक के आसपास गया लास्ट ईयर से, बहुत ज्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिला है। ओके, और सिविल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग भी उनचास हजार रैंक तक लास्ट ईयर गया था, यानी कि अराउंड फिफ्टी थाउजेंड मान सकते हैं। और इस साल भी यानी कि जो सेल्फ फाइनेंस ब्रांच है वो पहले ही चूज कर लिए गए हैं और बाद में नहीं गया, यानी कि बहुत लो कट ऑफ नहीं गया, क्योंकि बहुत सारे लोग क्वेरी कर रहे थे कि क्या उनका लो रैंक है तो कोई क्या उनको सेल्फ फाइनेंस ब्रांच मिल जाएगा कि नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो कट ऑफ है ओवरऑल वो फिफ्टी थाउजेंड के अंदर ही है। अब हम बात कर लेते हैं कि लास्ट ईयर लास्ट राउंड में कितने लोगों को एडमिशन मिल गया था। ओके, तो ये है 2023 का और 2023 का लास्ट राउंड है। ये लास्ट ईयर 2023 का है without spot round. Without spot round आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में और उनहत्तर हजार सात सौ तेरह रैंक तक मिल गया था। स्पॉट राउंड की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये है second list of selected candidates और second list of selected candidates. Okay, तो हाँ, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यानी कि स्पॉट राउंड के बाद, स्पॉट राउंड के बाद अगर हम चेक करें कि स्पॉट राउंड के बाद कितने लोगों को एडमिशन मिल गया था, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक लाख पच्चीस हजार चार सौ बारह रैंक तक, यानी कि ओवरऑल अगर हम बात करें लास्ट ईयर सिविल इंजीनियरिंग एक लाख पच्चीस हजार चार सौ बारह रैंक तक मिल गया था। मुस्लिम कैटेगरी में एक लाख तीस हजार तीन सौ पैंतीस रैंक तक मिल गया था लास्ट ईयर, और मुस्लिम ओबीसी एसटी में एक लाख पैंतीस हजार रैंक तक मिल गया था, और मुस्लिम वीमेन कैटेगरी में एक लाख पैंसठ हजार रैंक तक मिल गया था। जामिया इंटरनल एक लाख छब्बीस हजार रैंक तक मिल गया था सिविल इंजीनियरिंग। कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एक सीट बची थी, वो जो मिली थी और स्पॉट राउंड में, उसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं कि कितनी रैंक तक मिला था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं अड़तालीस हजार एक सौ सोलह रैंक तक मिल गया था कंप्यूटर इंजीनियरिंग लास्ट ईयर, यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद जो रेगुलर राउंड थे उसको कंप्लीट होने के बाद। और सारे ब्रांचेस के बारे में बात कर लेते हैं कि कितने राउंड तक मिल, कितने रैंक तक मिल गया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग नब्बे हजार चार सौ छिहत्तर रैंक तक मिल गया था। मुस्लिम वीमेन कैटेगरी में एक लाख दो हजार आठ सौ अस्सी रैंक तक मिल गया था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग सत्तर हजार रैंक तक मिल गया था, लेकिन ये स्पॉट राउंड है, स्पॉट राउंड में एक ही सीट खाली थी तो ओके। और और ब्रांचेस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग एक लाख ग्यारह हजार रैंक मुस्लिम वुमेन कैटेगरी में, एक लाख उन्नीस हजार मुस्लिम ओबीसी कैटेगरी में, एक लाख बाईस हजार मुस्लिम वुमेन कैटेगरी में और एक लाख चौवालीस हजार जेके में एक लाख पंचानवे हजार रैंक तक। तो ये था पूरा कट ऑफ कि कितने रैंक तक एडमिशन मिल गया था ला, लास्ट ईयर। अब अगर हम बात करें कि ये था second list of selected candidate, यानी कि सेकंड लिस्ट आया था ये, तो ये आप देख सकते हैं। इसी तरीके से यानी कि अब हम बात कर लेते हैं कि टोटल कितने लिस्ट आते हैं। तो जामिया ये बिल्कुल भी डिसाइड नहीं करता है पहले से कि कितने लिस्ट आते हैं। जामिया क्या करता है कि वन बाई वन लिस्ट निकालता रहता है, कभी भी पहले से डेट नहीं आता है कि पहले से डेट आ जाएगा आपको पता चल जाएगा कि कितने तारीख को आने वाली है।
अगर हम एक गेस करें कि एक एक्सपेक्टेड डेट की बात करें कि कब तक आ सकता है, तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसको हम लोग देख सकते हैं कि जो पहला लिस्ट आया है वो कब बुलाया गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 10 जुलाई से 12 जुलाई के बीच में बुलाया गया। जो पहले राउंड के लोग हैं उनको 10 से 12 जुलाई के बीच में बुलाया गया। यानी कि अगर हम बात करें एक्सपेक्टेड डेट क्या होने वाली है, तो हम ये मान सकते हैं कि जो दूसरी लिस्ट है वो अराउंड 15 से 20 जुलाई के बीच में आ सकती है, क्योंकि, क्योंकि जितने लोगों को एडमिशन लेना होगा वो 12 जुलाई तक एडमिशन ले सकते हैं, और लोग अगर एडमिशन नहीं लेंगे, सीट वैकेंट होगी, तो अदर लोगों को बुलाया जाएगा। यानी कि 15 से 20 जुलाई के बीच में दूसरी लिस्ट आ सकती है। अगर हम बात करें कि बहुत ज्यादा अगर टाइम लेंगे तो बहुत ज्यादा ज्यादा ये होगा कि 25 जुलाई, लेकिन 25 जुलाई नहीं जाने वाले हैं क्योंकि एडमिशन बहुत जल्दी जल्दी होगा। तो अराउंड हम ये मान सकते हैं कि 15 से 20 जुलाई के बीच में दूसरी लिस्ट आने वाली है। और एक और बात, बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है कि फॉर एग्जांपल इसमें क्या हुआ कि फोर्थ, फोर्थ चॉइस मिल गई या फिफ्थ चॉइस मिल गई, अगले में क्या हुआ कि उनको सेकंड चॉइस मिल गई, थर्ड चॉइस मिल गई, तो अपग्रेडेशन में क्या उनको बार-बार वहां पे विजिट करना होगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आपका वहां पे जाकर के फॉर्म फिल हो जाता है, अपग्रेडेशन आपका चलता रहेगा, उसमें आपको बार-बार जाने की जरूरत नहीं है। जब आपका फाइनली अपग्रेडेशन हो जाएगा, जब आप क्लासेज जाकर के ज्वाइन करेंगे तो वहां पे आपका ऑटोमेटिक अपग्रेडेशन देखने को मिल जाएगा, बार-बार आपको जा, वहां जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। यह था पूरा प्रोसेस काउंसलिंग का। तो आपको क्या करना है कि अभी अब जि-, जितने लोगों का नाम आ गया उन लोगों को 10 से 12 जुलाई के बीच में जाकर के वहां पे एडमिशन ले लेना है, और जितने लोगों का अभी नाम नहीं आया उनको क्या करना है, वेट करना है सेकंड लिस्ट का। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.